विवाहों में अपव्यय के कुचक्र को तोड़ डालें। पुस्तक का ऑडियो चार, एक दूसरे को प्रेरणा दें। यह पुस्तकमाला जो आपके हाथ में है, उस दृष्टि से अतीव उपयोगी सिद्ध हो सकती है। उसे अधिकाधिक लोगों को पढ़ाया जाना चाहिए। इसके लिए घर घर जाना पड़ेगा और जो पढ़ सकते हैं, उन नर नारियों को आज की इस सर्वोपरि समस्या से परिचित कराना पड़ेगा। जो पढ़ नहीं सकते, उन्हें सुनाया जाए। युग संदेश को कथा पुराणों की तरह पढ़ा सुना जाने लगे तो भी बहुत कुछ हो सकता है। बात करने की आदत सबको होती है। जिन्हें अभ्यास कम हो, उन्हें प्रयत्न पूर्वक उसे पढ़ा लेना चाहिए और यह चेष्टा करनी चाहिए कि अपना कोई परिचित व्यक्ति नवनिर्माण की इस विचारधारा से अपरिचित न रहे। इस आंदोलन को सार्थक बनाने के लिए व्याख्यानदाता और उपदेशकों की उतनी आवश्यकता नहीं जितनी व्यक्तिगत प्रयत्नों द्वारा एक दूसरे को सहमत, प्रोत्साहित एवं कटिबद्ध करने की है। हम चाहें तो कुछ को तो इस प्रौढ़ विचारधारा के प्रभाव क्षेत्र में ला ही सकते हैं। इस प्रकार यह आंदोलन द्रुत गति से जड़ पकड़ते हुए आश्चर्यजनक परिवर्तन का रूप धारण कर सकता है। उसे उपयोगी कार्यों में लगावें। दहेज और अपव्यय के लिए पैसे बचाने से निवृत्त अभिभावक अपनी बच्चियों के भविष्य के बारे में सोचेंगे और जो पैसा उन्हें विवाह में लगाना था, उसे कन्याओं की योग्यता बढ़ाने में व्यय करेंगे। इस दृष्टिकोण के कारण जिन लड़कियों को सुयोग्य बना दिया गया, वे पिता के दिए हुए इस अनुदान को आजीवन अपने साथ रखेंगी। ससुराल वाले भी उसे छीन न सकेंगे। बच्ची अपने अभिभावकों की बुद्धिमत्ता एवं उदारता के आधार पर कितनी अधिक संतुष्ट रही होगी, जबकि दहेज के नाम पर दिए गए पैसे में से उसके हाथ छदाम भी ना रहता। कदाचित उसे किसी संकट में फंसना पड़ा तो पिता के द्वारा विवाह में खर्च की हुई संपत्ति तो दूसरों को मनोरंजन का आधार बनकर कहीं अन्यत्र चली गई होती है। बेचारी लड़कियाँ तो उस अनुदान से भी कोई लाभ नहीं उठा पाती, उन्हें सब प्रकार खाली हाथ ही रह जाना पड़ता है। यदि यह दहेज अनुदान उन्हें अपनी प्रतिभा विकसित करने के रूप में मिल गया होता तो वे कितना प्रसन्न होती, यह कहने की आवश्यकता नहीं। हर मुसीबत के लिए उनकी यह सुयोग्यता उनके लिए वरदान बनी, सहायक बनी हुई होती। तब तिरस्कार भी उन्हें कहीं किसी का न सहना पड़ता। कन्या का पिता दहेज की चिंता से मुक्त रहे तो मानसिक शांति एवं निश्चिंतता बनी रहने से वह दस साल अधिक जी सकता है। बच्ची के जन्म से लेकर विवाह ही नहीं, उसके पीछे भी बहुत दिन तक तंग करने वाले अलन चलन से और अपने घर में लड़की के सम्मानपूर्ण स्थान बना लेने तक कन्या की अभिभावकों को चिंता, आशंका ही बनी रहती है। यदि घटनाक्रम अनुपयुक्त दिशा में घूमा तो उनकी चिंता बढ़ती ही है।
उस उद्वेग में सचमुच बहुत खून सूखता है, आयुष्य घटती है, शरीर दुर्बल होता है और कितने ही प्रकार के रोग खड़े हो जाते हैं। यदि सादगी वाले बिना लेन देन के विवाहों की परिपाटी प्रचलित हो जाए तो क्यों किसी को ऐसी चिंता करनी पड़े और क्यों अपना खून जलाना पड़े? जो मस्तिष्क चिंता में घुलता है, वही यदि परिवार को उन्नति का चिंतन करने में लोक परलोक की रचनात्मक व्यवस्था बनाने में लगे तो दृश्य दूसरे ही प्रकार की दिखाई देने लगे। चिंता यदि निश्चिंतता में बदल जाए और मन आशंकाओं से घिरा न रहकर उत्साह उल्लास में रहे तो मनुष्य अपना और अपने परिवार की प्रगति के लिए बहुत कुछ कर सकता है। आज योग्य से योग्य कन्याओं के गरीब अभिभावक यह कल्पना नहीं कर सकते हैं कि उनकी लड़की अच्छे परिवार में सुयोग्य लड़का प्राप्त कर सकेगी, क्योंकि वे जानते हैं कि ऐसे लड़के केवल अमीर लोग ही केवल अपनी बच्चियों के लिए प्राप्त कर सकते हैं। किंतु जब लेन देन का झंझट न रहेगा तो गरीब घर की कन्या के लिए योग्य लड़का प्राप्त होने की आशा की जा सकती है। तब गरीबों और अमीरों की जो पृथक पृथक बिरादरियाँ बनी हुई हैं, वे भी जीनी पड़ने लगेंगी। आडंबर क्यों पूजा जाए? कन्या का पिता यदि कुछ देना चाहता है तो वह पैसा धूमधाम के निरर्थक आडंबर में खर्च क्यों हो? वह लड़की या लड़के की शारीरिक, मानसिक या आर्थिक स्थिति सुधारने में खर्च क्यों न हो? अपने हाथ से भी गया और दूसरे के हाथ भी न रहा। बीच की निरर्थक धूमधाम खून पसीने की कमाई को चाट गई। इसमें किसकी क्या बुद्धिमत्ता रही? इसी प्रकार लड़की वालों ने यदि विवाह की धूमधाम को अपनी प्रतिष्ठा का प्रश्न बनाया होता तो उन्हें कन्या पक्ष की आर्थिक बर्बादी का कलंक न उड़ना पड़ता। समझदार लोगों द्वारा उन्हें निष्ठुर, लालची, पुत्र विक्रेता आदि घृणित स्तर का व्यक्ति न समझा गया होता। जिस प्रकार लड़की वाले दहेज देते हैं, उसी प्रकार लड़के वालों को कीमती जेवर, कीमती कपड़े, कीमती सौगात, कीमती धूमधाम बनानी पड़ती है। यदि इसमें किफ़ायत की जाए तो कंजर, लालची, कंगाल कहलाते और नाक कटने का खतरा फिर उपस्थित हो जाता है। इसलिए उन्हें भी उस मुफ़्त के माल को होली जलाने के अतिरिक्त और कोई मार्ग नहीं रह जाता। कमाई के रूप में उसे घर जमा करना सहज नहीं होता। कहते हैं कि बिल्ली खाती नहीं तो लुढ़का ज़रूर देती है। भीतर ही भीतर चिढ़ा हुआ बेटी वाला प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से प्रयत्न ही करता है कि यह पैसा रहने इस अहंकारी के पास भी ना पावे। इसलिए वह भी तभी संतुष्ट होता है जब दायजे को होली बनाकर पूरी तरह फूंक दिया जाए। कीमती जेवर, कपड़ा आदि बहू के लिए संचित धन भले ही मान लिया जाए, जब कभी बेचने का अवसर आता है तो नाम मात्र को पैसे लौटते हैं। सच तो यह है कि उसे बेचने में नाक कटती है। वह पैसा तो दिखाने का खिलौना मात्र बनकर मनोरंजन जैसा ही रह जाता है।
जो धन किसी के काम आता, किसी का सहारा बनता, उसे इस प्रकार नष्ट करके वर के अभिभावकों ने किस बुद्धिमानी का परिचय दिया, कहा नहीं जा सकता। निरर्थक भ्रम जंजाल। एक भारी भ्रम यह उपज पड़ा है कि ज़्यादा धूमधाम करने, बिजली की रोशनी जलाने बड़ी बड़ी दावत करने से समाज में इज़्ज़त बढ़ती है। बड़ा आदमी माना जाता है। उस आयोजन में सम्मिलित रहने वाले प्रसन्न होते हैं। पर थोड़ी गंभीरता से देखा जाए तो यह तीनों ही बातें सर्वथा निरर्थक, भ्रमपूर्ण एवं निर्मूल सिद्ध होती हैं। अधिक आमदनी करने वाले को चालू मान्यता अनुसार बड़ा आदमी माना जा सकता है। उस पैसे को किसी उत्पादन कार्य में लगाना भी बुद्धिमानी या बड़प्पन का चिन्ह हो सकता है। पर जो कोई ऐसे कार्य करने लगे जिससे थोड़ी सी चहल पहल के नाम पर बहुत सा धन नष्ट हो जाए, उस कार्य की कभी कोई विचारशील व्यक्ति सराहना नहीं कर सकता। वह पैसा किसी सार्वजनिक लोकोपयोगी कार्य में लगा दिया गया होता, दीन दुखियों के काम आता या अपने ही परिवार की प्रगति में लगता, उद्योग धंधों में पूंजी बन जाता तो प्रशंसा की बात कही जा सकती थी। न स्वार्थ में लगा, न परमार्थ में। अविचारियों की तरह से धूम धड़के में उड़ा दिया गया। इसे कौन समझदार व्यक्ति उचित बताएगा? अनुचित कार्यकलाप करने वाले सच्चे अर्थों में न प्रशंसा प्राप्त कर सकते हैं, न बड़प्पन ही। अविवेकी विवेक के दूसरे मूसल चंद वाहवाही दे रहे हों तो ऐसी झूठी, बेजड़, बेबुनियाद की प्रशंसा थे से बुद्धिमानों की फटकार अधिक अच्छी हो सकती है। कोई जमाना रहा होगा जो धन उलीचने को प्रशंसा की बात माना जाता रहा होगा। सामंत युग में शायद लुटेरे लोग अपने धन, अपनी सफलता का भौंडा प्रदर्शन करने के लिए बेसिर पैर के कामों में ऐसे उद्धत प्रदर्शन करते रहे होंगे। उस समय की दबी पिसी जनता शायद उस रौब दौब के आतंक में इसे बड़पन का चिन्ह भी मान बैठती रही हो, पर आज स्थिति दूसरी है। बच्चा बच्चा अर्थशास्त्र के सिद्धांतों को समझता है और मितव्ययता से धन के सदुपयोग का प्रतिपादन करता है। इन दिनों पैसा उछालना, उसका उद्धत प्रदर्शन करना अनुचित एवं अबुद्धिमत्तापूर्ण माना जाता है। ऐसे काम करने वालों को बेईमानी से धन कमाने वाला माना जाता है और कहा जाता है, हराम की कमाई बेरहमी से फूंकी जा रही है। सच यह है कि इन अपव्यय के, अपव्ययकर्ताओं के प्रति लोगों में घृणा के भाव जागृत होते हैं और समझा जाता है कि लोक उपयोगी कार्यों में एक पैसा खर्च न करके इस उद्धतपन में जो इतना धन उड़ा सकता है, उसे दुष्टात्मा, निष्ठुर हृदय, अहंकारी एवं अविवेकी होना चाहिए। अपना पैसा खर्च हुआ और हर समझदार ने घृणा की दृष्टि से देखा तो इसमें क्या बुद्धिमानी रही? क्या बड़प्पन मिला? बेवकूफ़ी का बड़प्पन लूटना हो तो इससे भी सस्ते तरीकों में मिल सकता है। ऐसी बुद्धि के लोग तो नाच तमाशा ठान देने या भाँग गांजा पिला देने से भी प्रशंसा कर सकते हैं। इसके लिए इतना खर्च करने की क्या ज़रूरत है?
बड़ी दावत, महँगी ज्वानार। बड़ी दावतें देने वाले यह सोचते हैं कि जिन्हें हमने निमंत्रित किया है, वे बहुत प्रसन्न होंगे। पर सच बात तो यह है कि आज के व्यस्त जीवन में भोजन के लिए दूर दूर जाना और उसमें बहुत सा समय नष्ट करना किन्हीं फालतू आदमियों को ही पसंद हो सकता है। आमतौर से लोग निमंत्रण स्वीकार करते हुए प्रीति भोजों में इसलिए जाते हैं कि जिसने बुलाया है वह बुरा ना माने। यदि उसे यह निश्चय हो जाए कि बुराई ना मानी जाएगी तो कम ही लोग ऐसे होंगे जो केवल भोजन के लिए अपना कीमती समय खर्च करके दूर दूर तक जावें। परस्पर मिलन के अवसर पर तभी आवेंगे जब महँगी जौनार की व्यवस्था हो, यही भद्दा तरीका है। इससे तो कोई व्यक्ति जीवन में एक दो बार भी अपने सब मित्रों को एकत्रित न कर सकेगा। करेगा तो अपना आर्थिक संतुलन खोएगा। इसलिए यदि मित्र मिलन के अवसर पर भोजन आवश्यक ही हो तो वह स्वल्पाहार या जलपान के रूप में हो सकता है। इसमें धन और समय की बर्बादी बचती है और मित्रों का मिलन भी जल्दी एवं बिना कठिनाई के हो सकता है। विवाहों में लंबे चौड़े प्रीति भोजों की जो प्रथा आजकल प्रचलित है, उसे एक कुरीति ही माना जाएगा। बड़े प्रीति भोजों पर जगह जगह सरकारी प्रतिबंध भी लग रहे हैं। अन्न की कमी और समय की आवश्यकता ने बड़ी दावतों को एक अवांछनीय समाज विरोधी कार्य ठहराया है। ऐसा कार्य करते हुए कोई व्यक्ति अपनी प्रशंसा या बड़ाई पाना चाहता है तो समझना चाहिए कि उसे बदलते हुए जमाने का अभी तक तनिक भी ज्ञान नहीं हो पाया। वह 200 वर्ष पुरानी दुनिया में रह रहा है और प्रतिष्ठा पाने के लोभ में ऐसा कार्य कर रहा है जिसमें उल्टी उसकी निंदा एवं अप्रतिष्ठा बढ़ जाए। बारात में अधिक आदमी ले जाने की धुन में कई लोग रहते हैं। तथाकथित बड़े आदमियों को बारात में ले जाने के लिए दांत निकालते, नाक रगड़ते फिरते हैं। सोचते हैं, बड़े आदमी बारात में जाएँगे तो बेटी वाले यह समझेंगे कि इतने मित्र इनके बड़े बड़े आदमी हैं तो यह भी बड़े आदमी होने चाहिए। यह सस्ती तरकीब सामने वाले को बहकाकर अपने बड़े बनने की सोची जाती है। पर यह चालाकी चूँकि हर व्यक्ति अपने लड़के के विवाह में करता है, इसलिए उसकी असलियत सभी को मालूम रहती है और कोई भ्रम में नहीं पड़ता। सभी जानते हैं कि खाते पीते इज़्ज़त के पद पर बैठे हुए लोगों को बड़े खुशामद से लाया जाता है और वे बड़ा एहसान जताते हुए आते हैं। उनकी खातिर खुशामद में दोनों पक्ष परेशान हो जाते हैं। फिर भी मेहमानदारी में कोई कमी रह गई तो उनका पारा गर्म होते देर नहीं लगती। इस प्रकार का व्यर्थ झंझट पालने से झूठ मूठ मन बहलाने वाला बड़प्पन कोई प्राप्त करना चाहता हो तो कर ले। विचारशीलता की दृष्टि से उसका मूल्य कौड़ी भर भी नहीं आंका जा सकता।